नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शिवम पांडे और आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल trick point में। दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में जीवों के गुणसूत्रों को ट्रिक के माध्यम से याद करने वाले हैं, ठीक है। लूसेंट में जितने भी पॉइंट दिए हुए हैं सभी को आज हम लोग ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे। तो आप इस वीडियो को एक बार पूरा देख लीजिएगा जिससे कि आपको ये सब आसानी से याद हो सके। तो देरी ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं मच्छर की। जो मच्छर होता है उसके छः गुणसूत्र होते हैं। तो यहाँ पर देखिए माँ के बाद छह लिखा हुआ है और फिर रा लिखा हुआ है। नाम में कोई अंतर आपको नहीं दिख रहा है, लेकिन छह शब्द वहाँ पे आपको मिल जाएगा, मच्छर, ठीक है। पढ़ने में भी वही हो रहा है ना, तो आप ऐसे याद रखिएगा कि जो मच्छर है उसके कितने गुणसूत्र होते हैं, छह गुणसूत्र होते हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं टमाटर की। जो टमाटर है उसके चौबीस गुणसूत्र होते हैं। टमाटर जिसको टमाटो भी बोलते हैं, तो टमाटो में शब्द लिखा हुआ है तो मोटो, टमाटो, टोमेटो, ठीक है। तो तो मोटो शब्द आपको मिल जाएगा। तो ऐसा बोल सकते हैं ना कि अगर कोई 24 घंटे बैठा रहेगा, कोई भी मेहनत का काम नहीं करेगा, केवल और केवल खाएगा, तो कैसा हो जाएगा, तो मोटो हो जाएगा, है ना। तो मोटो हो जाएगा, तो टोमोटो फॉर टमाटो। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि जो टमाटो है यानी टमाटर है उसके कितने गुणसूत्र होते हैं, 24 गुणसूत्र होते हैं, ठीक है। इसके बाद है मटर, जो कि काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज करता है, टमाटर और मटर दोनों। तो मटर के कितने गुणसूत्र होते हैं, वो होते हैं चौदह। तो यहाँ पर देखिए टमाटर को अगर थोड़ा सा अलग शब्द में लिख देते, टिन माटर, टमाटर टिन माटर, तो वो मटर से अलग हो जाता। मतलब उसमें शब्द लिखा हुआ है टेन प्लस मटर, यानी अगर टमाटर से मटर का पता करना है तो टमाटर का अगर चौबीस है तो उसमें अगर टेन माइनस कर दें, क्योंकि टेन प्लस मटर टमाटर, तो टेन माइनस कर दे अगर टमाटर वाले से, तो चौबीस माइनस टेन तो कितना हो जाएगा, चौदह। तो आप ऐसे मटर का पता कर सकते हैं कि मटर के गुणसूत्र कितना होते हैं, चौदह होते हैं, क्योंकि टमाटर टेन मटर, टेन प्लस मटर, तो टेन माइनस कर दिए अगर टमाटर से तो मटर बस बचा, ठीक है। याद हो गया ना, काफ़ी अच्छी ट्रिक है, आप केवल वीडियो को देख लीजिएगा, आपको ये कभी भी नहीं भूलेंगे। अब हमारे सामने अगला पॉइंट है मेढक। मेढक जो है इसके गुणसूत्र होते हैं छब्बीस, ठीक है। तो यहाँ पर मेढक को मेड शब्द, मेड शब्द लिखा हुआ है ना, तो मेड को कर लेते हैं मैड, मैड मतलब पागल की बात हो रही है, और छब्बीस में छवि शब्द लिखा हुआ है। तो जाहिर सी बात है अगर कोई मैड है, पागल है, तो उसकी छवि कैसी होगी, खराब होगी, अच्छी छवि नहीं होगी। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि मैड आदमी की जो छवि होती है खराब होती है। तो मेढक का गुणसूत्र कितना होता है, छब्बीस होता है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं नींबू की। इसके गुणसूत्र होते हैं अठारह और छत्तीस, ठीक है, किसी के अठारह और किसी के छत्तीस। तो हम यहाँ पर छत्तीस को याद करते हैं, अठारह आधा है, तो आप नॉर्मली देख लेंगे कि जोड़े में होता है, तो आप इसको भी टिक कर सकते हैं।
तो यहाँ पर याद करने के लिए देखिए छत्तीस में शब्द लिखा हुआ है क्षति। आपने देखा होगा नींबू मिर्च लटकाते हैं जिससे कि क्षति यानी नुकसान ना हो या फिर बुरी नज़र ना पड़े। तो आप ऐसे याद सकते हैं कि क्षति से बचने के लिए नींबू को लटकाते हैं, तो नींबू का गुणसूत्र कितना होता है, छत्तीस होता है। वैसे यहाँ पर टोटल गुणसूत्रों की संख्या से पूछा जाता है कि जोड़े में, जैसे मान लीजिए आपसे पूछा गया कि टमाटर में कितने जोड़ी गुणसूत्र पाए जाते हैं, तो जोड़ी मतलब डबल, तो आप दो का भाग दे देंगे, चौबीस का आधा बारह, ठीक है। पूछा जाता है मटर में कितने जोड़ी गुणसूत्र होते हैं, तो चौदह का आधा सात। तो अगर जोड़ी पूछा जाता है तो आधा हो जाएगा। यहाँ पर मैं टोटल गुणसूत्रों की संख्या आपको याद करवा रहा हूँ, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं बिल्ली की। बिल्ली में टोटल होते हैं अड़तीस गुणसूत्र, मतलब उन्नीस जोड़ी गुणसूत्र। तो अड़तीस में एक शब्द लिखा हुआ है आरती। बिल्ली कैसे बोलती है, मैं आऊँ, ठीक है, बोलती क्या है, मैं आऊँ। तो ऐसा लगता है कि बोल रही कि मैं आऊँ, मतलब पूछ रही है किसी के घर के दरवाजे के पास जाके कि क्या मैं आऊँ। तो जाहिर सी बात है अगर कोई सुन रहा है तो यही बोलेगा हाँ हाँ आ जाओ मैं तुम्हारी आरती उतारता हूँ, क्योंकि पता है बिल्ली जो है दूध दही खा जाएगी, तो बोलेंगे ना हाँ हाँ आ जाओ उतारता हूँ तुम्हारी आरती डंडे से। तो ऐसे याद कर सकते हैं आरती फॉर अड़तीस। तो याद रखिएगा बिल्ली में कितने गुणसूत्र होते हैं, टोटल अड़तीस गुणसूत्र होते हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं गेहूं की। जो गेहूं होता है उसमें टोटल बयालीस गुणसूत्र होते हैं, मतलब इक्कीस जोड़ी। तो गेहूं का जो ये आप देख रहे हैं पिक्चर, ये गेहूं की जो मतलब इसके अंदर गेहूं पाया जाता है इसको बोला जाता है बाली। गेहूं की क्या है, ये बाली है, इसके अंदर गेहूं होते हैं। तो गेहूं का ये बाली है, हमेशा बोला जाता है कि गेहूं में अच्छी बाली आई या नहीं, तो बाली फॉर बयालीस। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि गेहूं में कुल कितने गुणसूत्र होते हैं, बयालीस गुणसूत्र होते हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं खरगोश की। खरगोश में टोटल होते हैं चौवालीस गुणसूत्र, मतलब बाईस जोड़ी गुणसूत्र। आपको पता है खरगोश बहुत प्यारा दिखता है देखने में, तो ऐसा कह सकते हैं जो खरगोश है अगर उसको बचा के नहीं रखा गया तो चोर उसको चुरा ले जाएंगे। क्यों? क्योंकि बहुत प्यारा होता है देखने में, बहुत क्यूट होता है, तो चोर उसको चुरा ले जाएंगे अगर उसको बचा के नहीं रखा गया। तो चोर चुराने फॉर चार और चार। तो याद रखिएगा खरगोश के टोटल कितने गुणसूत्र होते हैं, चौवालीस गुणसूत्र होते हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं प्याज की। प्याज में होते हैं टोटल सोलह गुणसूत्र। प्याज जो है आपको पता है मसाले के रूप में यूज की जाती है, तो ऐसा कह सकते हैं कि अगर कोई सब्जी बनती है तो उसमें प्याज का उपयोग किया जाता है। और सब्जी में जैसे छोले हो गया, क्योंकि छोला से सोलह एक ही अंक आएगा, बाकी किसी सब्जी से अंक नहीं आएगा, तो छोला बनेगा तो प्याज का उपयोग करना पड़ेगा, तो छोला फॉर सोलह। तो याद रखिएगा कि प्याज में टोटल कितने गुणसूत्र होते हैं, सोलह गुणसूत्र होते हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं घरेलू मक्खी की। इसमें टोटल होते हैं बारह गुणसूत्र। तो आपने मक्खी मूवी देखी होगी, उसमें मक्खी मतलब जो हीरो होता है वो एक बार उसकी डेथ हो जाती है, बाद में मक्खी के मतलब कि यह कह सकते हैं कि मक्खी के रूप में वो दोबारा जन्म लेता है, तो अपने दुश्मनों से यानी बैरियों से लड़ता है, बैरी फॉर बारह। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि जो घरेलू मक्खी है उसके टोटल कितने गुणसूत्र होते हैं, तो होते हैं बारह, ठीक है।
अब हमारे सामने जो अगला पॉइंट है वह है कबूतर। कबूतर में टोटल होते हैं अस्सी गुणसूत्र, ठीक है। तो आपको पता है जो कबूतर होता है वह शांति का प्रतीक माना जाता है, यानी ऐसा कह सकते हैं कबूतर जो है वह अच्छी पक्षी होता है, मतलब अच्छा पक्षी होता है। अच्छी फॉर अस्सी आपको याद आ जाएगा, कबूतर अच्छी पक्षी है तो अच्छी फॉर अस्सी। तो याद रखिएगा कबूतर में टोटल कितने गुणसूत्र होते हैं, अस्सी गुणसूत्र होते हैं, ठीक है। अब हम लोग बात कर लेते हैं एस्केरिस की। इसमें होते हैं दो गुणसूत्र। तो एस्केरिस में शब्द लिखा हुआ है एस्क, एस्क को कर लेते हैं इश्क, ठीक है। इश्क मतलब लव की बात हो रही है तो उसमें दो लोग होने चाहिए, ठीक है। तो ऐसे याद कर सकते हैं एस्केरिस में कुल कितने गुणसूत्र होते हैं, दो, या फिर रिस्क को रेस कर लेते हैं, रेस करने के लिए भी मिनिमम दो लोग होने चाहिए, तो आप ऐसे याद कर सकते हैं एस्केरिस में दो गुणसूत्र होते हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं चूहा की। जो चूहा होता है ना उसमें चालीस गुणसूत्र होते हैं। तो यहाँ पर देखिए चालीस और चूहे को मैं कैसे लिखता हूँ, चूहा का चू फॉर चार, ठीक है, और ऊ की मात्रा लगी हुई ना तो ऊ का ओ हो जाएगा, बड़ा ऊ की मात्रा क्या होती है ओ, ठीक है, चार और ओ तो चू, ठीक है, और हा आप हटा दीजिए तो चू फॉर चार और ओ, तो ऐसे आपको याद आ जाएगा कि चूहा में टोटल कितने गुणसूत्र होते हैं, चालीस गुणसूत्र होते हैं, ठीक है। अब हम लोग बात कर लेते हैं मक्का की। मक्का में टोटल होते हैं बीस गुणसूत्र, ठीक है। तो मक्का को कर लेते हैं मक्कार, मक्का मक्कार, तो जो मक्कार व्यक्ति होते हैं जाहिर सी बात है हर व्यक्ति की ज़िंदगी में विष घोलने का काम करते हैं, विष मतलब जहर घोलने का काम करते हैं, ठीक है। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि मक्का में टोटल कितने गुणसूत्र होते हैं, बीस गुणसूत्र होते हैं, ठीक है। अब जो अगला पॉइंट है वह है मनुष्य। इसमें पाए जाते हैं छियालीस गुणसूत्र, यानी तेईस जोड़ी गुणसूत्र। सबको पता है, खुद के बारे में तो पता ही होना चाहिए, ठीक है, और नहीं पता है तो बहुत ही बुरी बात है। तो इसको मैं ट्रिक से आपको नहीं बताऊंगा क्योंकि मुझे पता है कि आप लोगों को पता होगा। तो अब हम लोग आगे बात करते हैं। अब हमारे सामने जो अगला पॉइंट है वह है तंबाकू। इसमें टोटल गुणसूत्र होते हैं अड़तालीस, साथ ही साथ चिंपैंजी में भी अड़तालीस गुणसूत्र होते हैं और आलू में भी अड़तालीस गुणसूत्र होते हैं। तो इनको साथ में याद करते हैं। तंबाकू में शब्द लिखा हुआ है डाकू, तंबाकू डाकू, ठीक है। तो डाकू जो होते हैं आपने देखा होगा जंगलों में रहते हैं, ठीक है। जंगल में बहुत सारे पेड़ पौधे होते हैं तो हरियाली होती है, हरियाली फॉर अड़तालीस। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि तंबाकू में टोटल अड़तालीस गुणसूत्र होते हैं। चिंपाजी यानी बंदर की बात हो रही है, वो भी जंगल में ही रहेगा, पेड़ पौधों में रहेगा, जहाँ हरियाली होगी तो हरियाली फॉर अड़तालीस। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि चिंपैंजी के भी कितने गुणसूत्र होते हैं, अड़तालीस गुणसूत्र होते हैं, मतलब चौबीस जोड़ी गुणसूत्र होते हैं। और आलू को याद करने के लिए कर लेते हैं लालू। आपने देखा होगा जो लालू प्रसाद यादव हैं वो हमेशा खिले खिले दिखते हैं, मतलब ऐसा कह सकते हैं कि उनके चेहरे पर हमेशा हरियाली यानी खुशी दिखती रहती है, तो हरियाली फॉर अड़तालीस। तो इन तीनों को आप याद कर सकते हैं कि तंबाकू, चिंपैंजी और आलू के कितने गुणसूत्र होते हैं, अड़तालीस गुणसूत्र होते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं कुत्ता की। जो कुत्ता है उसके होते हैं टोटल अठहत्तर गुणसूत्र। तो ऐसा कह सकते हैं कि जो बड़े-बड़े सेठ लोग होते हैं ना, तो क्या करते हैं, कुत्ता पाल के रखते हैं, ठीक है। बड़े-बड़े सेठ लोग जिनके पास बहुत ज़्यादा धन दौलत हो, वो कुत्ता पाल के रखते हैं। सेठ में से फॉर सेवन और एट, एट फॉर एट। तो आप ऐसे याद रखिएगा सात और आठ यानी कुत्ता के टोटल अठहत्तर गुणसूत्र होते हैं, ठीक है। अब हम लोग बात कर लेते हैं अगले पॉइंट की, तो वह है घोड़ा। इसमें टोटल होते हैं चौंसठ गुणसूत्र। चौंसठ को चौंसठ कर लेते हैं, चौंसठ मतलब चेस की बात हो रही है और आपने सुना होगा जो घोड़ा होता है वो चेस में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, ठीक है, ढाई कदम चलता है। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि चौंसठ में घोड़े का काम भी होता है। तो आप ऐसे याद रखिएगा जो घोड़ा होता है उसके कितने गुणसूत्र होते हैं, चौंसठ गुणसूत्र होते हैं, ठीक है। अब जो है इस वीडियो का लास्ट पॉइंट वह है टेरिडोकाइटस। इसमें टोटल होते हैं तेरह सौ से सोलह सौ गुणसूत्र। तेरह सौ को याद करेंगे हम लोग मिनिमम वाले को। तो देखिए यहाँ पर टेरिडो में तेरिडो यानी तेरह शब्द मिल जाएगा और काइटस में एटस, ठीक है। तो एटस अगर एट को उल्टा लिखेंगे तो जीरो जीरो जैसा दिखेगा, मतलब डबल जीरो, तो तेरह और डबल जीरो तो तेरह सौ। तो याद रखिएगा टेरिडोकाइटस के टोटल कितने गुणसूत्र होते हैं, तेरह सौ गुणसूत्र होते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से अपना ये जो महत्वपूर्ण वीडियो था वह कंप्लीट हुआ। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये सभी पॉइंट आसानी से याद हो गए होंगे और ये भी कि आपको ये लंबे समय तक याद रहेंगे। अगर नहीं याद रहता तो आप इसकी पीडीएफ ले लीजिए, वहाँ से आप इसकी कभी-कभी रिवीजन कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए अब कुछ क्वेश्चन के आंसर कमेंट करके बताइए जिससे मुझे भी पता चल सके कि आपको ये चीज़ें याद हो चुकी हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि टमाटर में टोटल कितने गुणसूत्र होते हैं। क्वेश्चन नंबर दो, मच्छर के कुल कितने गुणसूत्र होते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन, मेढक के कुल कितने गुणसूत्र होते हैं। और कमेंट करके बताइएगा कि टमाटर के कुल कितने गुणसूत्र होते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से अपना वीडियो कंप्लीट हुआ। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।